मद्य परदेश के साथ महारास्ट के कई शेत्रों में लगातार जारी बारिश के कारण दलन की आवग बहुत कमजोर दर्ज की गई है वहीं त्यारों की बजारों में चहल पैल बढ़ने के कारण दाल और दलन की कीमतों में तेजी का वातावरन बनने लगा है चना से बने उत्ताद चना दाल और बेसन में त्योहारी मांग का दबाव अब दूरे दीरे दिखाई देने लगा है जबकि आवक बहुत कमजोर होने से भाव में तेजी देखने को मिल रही है चना काटा 50 रुपे बढ़कर 4900 पे प्रतिक विंचर पर पहुँच गया है व्यपारियों का मानना है कि मोसम खुलने पर चने में ज्यादा तेजी के असार कम है लेकिन एक बार चना 5000 पे प्रतिक विंचर का घर देख सकता है इसके चलते चना डाल में भी करीब 100 रुपे की तेजी देखने को मिली है उदर मसूर और तूर में भी मिलो की अच्छी खरीदारी रहने और उपलपता सुगन नहीं होने के कारण कीमतों में तेजी जा रही है मसूर 50 रुपे बढ़कर 63 रुपे तो तूर महराश्य सफेज 100 रुपे बढ़कर 7500 से 700 रुपे के आसपास पहुँच गई है चपकी करनाटक 700 से 7900 रुपे के आसपास देखने को मिल रही है इसके समर्थन में तूर डाल 200 रुपे तो मसूर डाल 200 रुपे और मूंग डाल 100 रुपे बढ़ती हुई दिखाई दी है वही मूंग मोगर में भी सोर पे प्रतिक विंचल की तेजी देखने को मिली है उड़त भाव में कोई बहुत जादा उठा पटक नहीं है इसे में माना जा रहा है कि अभी फिलाल त्युहारी सीजन के चलते डालों की कीमतों में तेजी बनती हुई दिखाई दे सकती है Bureau Report Market Times TV